नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to creative Anshika YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही जो क्या बोलते हैं, एक बहुत ही जेन्युइन चीज़ के बारे में डिस्कस करने आई हूँ, जो कि मतलब आजकल हर एक की ये प्रॉब्लम होती है, झड़ते बाल। झड़ते बाल होना या फिर सिर बीच में से गंजा होना, तो ये सब जो है एक बहुत ही जेन्युइन प्रॉब्लम है, जो कि आजकल लोग बहुत ज़्यादा इस चीज़ को सफ़र कर रहे हैं। और हर इंसान चाहता है कि उसके बाल अच्छे हों एटलीस्ट, क्योंकि बाल जो है वो आपके फेस में चार चाँद लगा देते हैं। तो अगर आपके बालों में कोई प्रॉब्लम होती है तो हर हर आदमी को मतलब थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स हो जाता है कि ये <clears throat> कैसे है। तो मतलब हर कोई भी बंदा नहीं चाहता कि उसका गंजापन वगैरह हो। तो एक मैं एक बहुत ही एक घरेलू उपाय बताने वाली हूँ, जिससे कि अगर आप इसको भी मतलब अगर आप के, के बाल गिर रहे हैं तो आप कैसे इस घरेलू उपाय से आजमा कर अपने बालों को घना, लंबा और मजबूत बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये ये एक ज, मतलब बालों का झड़ना वगैरह भी इससे रुकता है। जो बालों की खूबसूरती, अच्छे घने और लंबे बाल ना सिर्फ हमारी पर्सनालिटी में चार चाँद लगाते हैं, बल्कि हमारी जो एक क्या बोलते हैं इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है तो उसको भी बढ़ाता है। सुपीरियरिटी मतलब हमारी जो एक क्या बोलेंगे, आत्मविश्वास, आत्मविश्वास को भी बढ़ाता है। लेकिन आजकल बहुत लोगों में भी ये प्रॉब्लम हुई है, बाल झड़ने की समस्या या गंजापन, hairfall वगैरह, तो ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम हो गई है। तो इसको मतलब हर आदमी चाहता है कि दवाई ना करके इसका आयुर्वेदिक कोई इलाज करे। लेकिन मतलब जो आपको पता है कि पुराने टाइम में लोग जो थे वो पत्तों वगैरह की मदद से कोई भी जो प्रॉब्लम होती थी उसको आयुर्वेदिक तरीके से ही उपयोग किया जाता था। मतलब लोग ये एलोपैथिक दवाइयाँ जो थी इसको नहीं यूज़ करते थे। तो इसमें क्या है, एक पपीते का पत्ता, पपीते का पत्ता किस तरह से उपयोगी है, इसमें कई गुण होते हैं जो बालों के लिए फ़ायदेमंद हैं। ना सिर्फ बालों का झड़ना रोकने के लिए बल्कि पपीते के पत्ते बालों को लंबा, घना और चमकदार बनाने में भी बेहद फ़ायदेमंद माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे अगर किसी के रफ बाल हैं और hairfall हो रही है और शाइनिंग भी नहीं है, बड़े डलनेस है बालों में, तो उसके लिए भी जो पपीते का पत्ता है ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। <clears throat> आजकल बहुत से लोग जो है बालों के झड़ने के रोकने के लिए मतलब डॉक्टर्स के पास जाते हैं और hairfall का ट्रीटमेंट लेते हैं, पार्लर में जाते हैं, हेयर स्पा कर वगैरह करवाते हैं, लेकिन फिर भी उनका उतना मतलब थोड़े टाइम के लिए जब तक ट्रीटमेंट, जब तक दवाइयाँ खाते हैं तब तक ठीक रहता है, उसके बाद से फिर वो प्रॉब्लम अराइज हो जाती है। तो इस चीज़ को मतलब हम कैसे मजबूत करें और कैसे कंट्रोल करें, तो इसके लिए जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ, पपीते का पत्ता। पपीते के पत्ते से रस निकालने के लिए पहले इस पत्ते को अच्छी तरीके से धो लें और फिर फिर पत्ते के टुकड़ों को छोटे-छोटे काट लें और उसके बाद इन छोटे-छोटे टुकड़ों को ब्लेंडर में डालें और अच्छे से पीस लें। पीसने के बाद इसके बाद रस को छान लें और एक कप से निका एक कप में निकाल लें। ये आपका एक रस हो गया जो कि आप बालों में लगा सकते हैं। दूसरा क्या है, पपीते के पत्ते का उपयोग कैसे करें। पपीते के पत्तों का रस बालों के झड़ने वाले क्षेत्र में, जिस एरिया में आपको गंजापन हो रहा है या जिस एरिया में आपको लग रहा है बाल ज़्यादा झड़ रहे हैं, वैसे तो पता नहीं चलता, बाल नॉर्मली झड़ते ही ज़्यादा हैं, तो इसको उस एरिया में धीरे धीरे से मालिश करें। इसे लगाने के बाद कम से कम इसे 30 मिनट तक रखें और फिर आ, मतलब बालों में इसको अच्छी तरीके से, जैसे हम लोग क्या करते हैं तेल वगैरह लगाते हैं ना, तो एक मांग निकाल निकाल के वहाँ पे अच्छी तरीके से मसाज करें और उसको फिर कम से कम हाफ एन आवर रखें और उसके बाद नॉर्मल पानी से, गर्म पानी से नहीं, नॉर्मल पानी से हेयर वॉश कर दें। तो इससे भी बालों का झड़ना जो है वो रोकता है। अब इसमें मैं बताती हूँ कि पपीते के पत्ते में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। पपीते के पत्ते में विटामिन सी होता है, विटामिन डी होता है और विटामिन ए भी होता है। विटामिन ए के साथ साथ इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारे बालों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं और उनकी जो हमारे बाल जो हैं उसकी झड़ने में, उसकी डलनेस करने में, मतलब डलनेस ना हो, रूखापन ना हो, इन सब के चीज़ में हमारी मदद करते हैं। इसके अलावा ये ब्लड सर्कुलेशन को भी बढ़ाता है। जो हमारे जो नसों में, मतलब हमारे स्कल में जो ब्लड वेन्स होती हैं, उसके ब्लड सर्कुलेशन को भी और बढ़ाता है। तो ब्लड सर्कुलेशन अगर आप आपका अच्छा रहेगा तो हमारे जो हेयर ग्रोथ है वो भी सही रहेगी और बालों के पोषण को भी बढ़ाता है। जो जो बालों को जो ज़रूरत वाली चीज़ें हैं, जो केराटिन वगैरह है, जो हमारे बालों को ज़्यादा चाहिए होता है, उसको भी आ, मतलब जो हमारे बॉडी में कम हो जाता है उसको भी ये कंट्रोल करता है, जिससे कि हमारे hairfall ना हो और हमारे बालों को मजबूत और हेल्दी रखता है।
तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही छोटी सी जानकारी है और आपको भी पता है कि पपीते का, पपीता जो है वो नॉर्मली हर सोसाइटी में या आपके आसपास पार्क में या कहीं ना कहीं ज़रूर मिल जाएगा। जैसे अगर किसी को वो होता है जॉन्डिस वगैरह होता है तो उसमें भी कहते हैं कि जॉन्डिस नहीं, सॉरी वो क्या होता है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, तो उसमें भी पपीते के पत्ते को भी बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं टाइफाइड वगैरह में। तो उसी तरह से अगर ये पपीते के पत्ते को अगर आप मतलब दो तीन पत्ते लें, उसको पत्ते को काट के उसका जूस बना के बालों में लगाएं तो इसमें नुकसान कुछ नहीं है। एटलीस्ट अगर आपको हेल्प मिलेगी दवाई खाने से तो बेटर है, क्योंकि कोई भी एलोपैथिक अगर आप दवाई खाएंगे तो उसका साइड इफ़ेक्ट ज़रूर है। तो इसका एटलीस्ट अगर आपको फ़ायदा नहीं करेगा, मतलब जो जैसे बताया गया है आयुर्वेदिक तरीके से, इसमें जो जो चीज़ें होती है, मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं, कुछ परसेंट तो ठीक करेगा। तो एटलीस्ट आप रेगुलर अगर इसको करते रहेंगे तो हो सकता है आपके बालों में बहुत ही अच्छा यूज़ वो इफ़ेक्ट दिखाए। बाकी बॉडी टू बॉडी वेरी करता है, किसी को ज़्यादा असर जल्दी असर करता है, किसी को उतनी जल्दी असर नहीं करता। तो इस तरह से अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप इस चीज़ को अपना के देखिए, और अगर आपको फ़ायदा लगता है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये एक बहुत ही छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और उसको क्या बोलते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, जिससे कि मैक्सिमम लोगों को इस वीडियो का बेनिफिट मिले। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.